Hey guys, welcome back to Vikram tutorial. आप देख रहे हैं आपका चहेता चैनल Vikram Tutorial और मैं आज आप लोग को पियाजे के भाषा संबंधी अथवा संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के बारे में कुछ जानकारी दूंगा और ये जानकारी उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत फायदेमंद होगा जो CTET, BTET, JTET और BEd या DElEd की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैं एक चीज़ बता दूं कि जो भी चीज़ करें एकदम शिद्दत से करें, आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। तो पियाजे एक स्विस मनोवैज्ञानिक यानी स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। तो कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है CTET में कि पियाजे कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे, तो स्विट्जरलैंड के थे। पियाजे ने संज्ञानात्मक सिद्धांत cognitive theory का प्रतिपादन किए थे। तो संज्ञानात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने दिए थे? पियाजे ने। पियाजे के अनुसार जो है बच्चे में पहले भाषा आती है और फिर विचार आता है, ये बात पियाजे ने कहा था। और पियाजे ने ही अपने बच्चों पर प्रयोग किए थे, जिसके कारण उन्हें काफ़ी आलोचना का सामना करना पड़ा। तो वो बच्चों पर जो है मेन वो आप पियाजे नहीं किए थे। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को चार चरणों में बांटा है। पहला है संवेदीगामक अवस्था, जिसको सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं, जिसकी अवधि होती है जीरो से दो वर्ष। दूसरा होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज, जिसका अवधि होता है दो से सात वर्ष। और तीसरा होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, सात से ग्यारह वर्ष। और चौथा होता है औपचारिक संक्रियात्मक संक्रियात्मक अवस्था, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ग्यारह से सोलह वर्ष, कहीं ग्यारह से पंद्रह वर्ष भी दिया रहता है, ध्यान रखेंगे। और औपचारिक को ही बोलते हैं अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, तो कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, ठीक है। एक नंबर संवेदी गामक अवस्था, ये होता है आपका जीरो से दो वर्ष। इस अवस्था में ज्ञानेंद्रियों, जिसको आंख, नाक, कान आदि द्वारा बच्चे अनुभव करते हैं। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किस स्टेज में ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग होता है, तो संवेदी गामक अवस्था। भूख लगने पर रोदन क्रिया जो होती है, क्राइंग जो क्रिया होती है, वो होता है संवेदी गामक अवस्था। बात कर और भी अगर पॉइंट है तो आप खुद भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। अपने से भी जो जो पॉइंट मिले आप नोट कर सकते हैं। तो मुझे जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट लगा मैंने लिखा है, और जो आपको इम्पोर्टेंट लगे आप भी जरूर लिखिएगा। दूसरा पॉइंट है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज, यानी दो से सात वर्ष। इस अवस्था में बच्चे सजीव, निर्जीव यानी जीववाद जिसको बोलते हैं उसका भेद नहीं कर पाते हैं। इसमें बच्चे प्रतीकों का सहारा लेने लगते हैं, फिगर उगर समझने लगते हैं, शब्दों का उच्चारण करने लगता है और भार अनुपात आदि नहीं बता पाता, यानी भार क्या है, अनुपात क्या है, ये सब का ज्ञान नहीं होता है।
आते हैं तीसरा नंबर, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसमें सात से ग्यारह वर्ष होता है। इसमें सजीव निर्जीव जीवात का भेद कर लेता है। इसमें प्रतीकात्मक चीज़ों को समझने लगता है। इसमें सही आकार, भार, अनुपात आदि को समझ लेता है। इसमें छोटा मोटा जोड़ घटाव इत्यादि भी कर लेता है। और लास्ट है चौथा, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या मूर्त अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इसमें स्मरण, चिंतन आदि कर सकता है। इसमें अमूर्त चिंतन कर सकता है। तो ये वीडियो कैसा रहा और कितना अच्छा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, इससे आपको फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा। तो इसी प्रकार के on CTET, BTET, BEd इत्यादि वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करते रहें। मेरे चैनल का नाम है Vikram Tutorial BD, जहां पे मैं देता हूं बेहतरीन नॉलेज। बहुत बहुत धन्यवाद आज के वीडियो देखने के लिए, और भी इस प्रकार के वीडियो देने के लिए मेरे चैनल को जरूर फॉलो करते ही रहें। जय हिंद, जय भारत।